आप देख रहे हैं MNS News, सच ज़रूरी है नमस्कार मैं कंचन और आप मुझे देख रहे हैं MNS News Live पर आईए देखते हैं आज के दिन की शुरुआत की खास कबरे जिसे सुनकर आपका दिन मन जाए अंडर वर्ल्ड ओन दाउद इब्राहिम की बहन हसीना पारकर से जमीन खरीदने के आरोप में राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट रिनेता नवाव मलिक की मुश्किले बढ़ सकती हैं मनी लॉंडरिंग केस में परवर्ता ने देशाले की चार्ड शीट में खुलासा हुआ नवाव मलिक उनके भाई असलम मलिक दाउद इब्राहिम की बहन हसीना पारकर और 1993 मुंबई सीरियल बलास्ट के दोशी सरदार खान के बीच कुडला इसे गोवावाला कॉंप्लेक्स को लेकर कई दोर की मिटिंग हुई थी हीडी की चार्ड शीट में नवाव मलिक सरदार खान और नेता से जुड़ी कंपनिया सॉल्डिस इंवस्टमेंट प्राइबेट लिमिटेड वा मालिक इंफ्रास्ट्रेक्चर को आरोपी बनाया गया है विशेश नया अधीश आर एन रोपडे ने कहा कि मामले में आगे पढ़ने के लिए प्रयाप्त आधार है अधालत ने का या इंगित करने के लिए प्रतम देश्ट्रे सबूत है कि आरोपी सीधे और जान बुचकर मनी लॉंडरिंग अप्राइब में शामिल है कि नवाब मलिक उनके भाई अस्नम मलिक दाओद इब्रहिम की बहन हसीना पारकर और 1993 में मुंबई सीरियल ब्लास्ट के दोसी सरदार खान के बीच कोड़ा इस्तित गुआ वाला कॉंपलेक्स को लेकर कई दौर की मीटिंग हुई थी इडी के चार्ज शीट में नवाब मलिक सरदार खान और इंसीपी नेता से जुरी कमपणियों सौलेट से इंवेस्टमेंट प्राइवेट लिमिरेग्व मलिक इंस्वाइस्ट्रेक्चर को और आरोपी बनाया गया है विशेस ने एडीस आरेन रोकारे ने कहा कि मामले में आगे बढ़ने के लिए पडियाप्त आधार है आधालक ने कहा यह इंगित करने के लिए पर्थम दिस्ट्रियास तबूत है कि आरोपी स्तीधी और जानबुच कर मनी लॉंट्रिंग अपड़ाद में शामिल है दाउद गैंक के स्तक्रियस अदस्ते भी हसीना पारकर जाच एजनसी ने अपने आरोप पत्र में दावग किया है कि हसीना पारकर अपने भाई दाउद के गिरोह डी कमपनी के स्तक्रियस तरडिस्टे थी वो ट्रेलर फंडिंग के लिए गुआ वाला कॉंप्लेक्स साहित अन्ने कई पर्मुखुर स्तंपत्यों के अनाधिकरित कब से अधिकरहन में शामिल थी अजालत ने कहा कि नवाम मलिक द्वारा हसीना पारकर की मिली भगत से कथितरूद से हड़पी गई स्तंपत्ती मनी लॉंडरिंग एक्ट के तहत अपड़ाज की आई है फिलाल वक्तों चलाए ब्रेक का ब्रेक से लॉटने के बाद हम आपको बताएंगे देश-दुनिया की तमाम खबरे तब तक देखते रहे हैं MNS News Live क्योंकि सच जरूरी है नमस्कार यह है MNS News Network और आप देख रहे हैं MNS News